नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आप सभी लोग बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर रहे थे कि सर कोई व्यवसाय के लिए, कोई बिजनेस के लिए सस्ता loan बताइए जो कि हमें कम ब्याज दर पर बैंकों से मिल सके, हम लोग भी अपना व्यवसाय स्टार्ट कर सकें, हम लोग अपने व्यवसाय को बढ़ा सकें। तो दोस्तों, आप सभी की डिमांड पर आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा loan बताने वाला हूँ जो कि दोस्तों सस्ता नहीं, इंटरेस्ट फ्री है, यानी आप लोगों को उस पर कोई भी ब्याज नहीं देना है। ब्याज मुक्त loan आप लोगों को व्यवसाय के लिए कैसे मिल सकता है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसी विषय पर जानकारी देने वाला हूं कि आप लोग व्यवसाय के लिए बैंक से loan प्राप्त कर सकते हैं जिस पर आपको कोई भी ब्याज नहीं देना होगा। जितना पैसा आप बैंक से लेंगे उतना ही पैसा आपको पाँच वर्ष में बैंक को वापस करना है। तो दोस्तों, अगर आप इस स्कीम से loan लेना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं आप, दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप कोई भी बिजनेस या व्यवसाय को स्टार्ट करना चाहते हैं लेकिन पैसों की कमी के चलते आप अपने बिजनेस को स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं, या फिर दोस्तों आपका पहले से कोई व्यवसाय है, कोई दुकान है लेकिन वो छोटी है, आप उसे बढ़ाना चाहते हैं, तब दोस्तों पैसों की कमी के चलते आप अपने व्यवसाय को बढ़ा नहीं पा रहे हैं, तो दोस्तों आज आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। यह वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए ही है। दोस्तों, आज जिस स्कीम की जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूं, दोस्तों उस स्कीम के माध्यम से आप बैंक से बिना किसी गारंटी के, बिना किसी ब्याज के, साथ ही दोस्तों इसमें आपको कोई भी अपनी प्रॉपर्टी बंधक नहीं करनी है कि आपको अपनी लैंड या फिर अपना मकान या फिर अपना प्लाट बंधक करना हो, उसके एवज में आपको loan मिलेगा। तो दोस्तों इसमें आपको अपनी कोई भी प्रॉपर्टी भी बंधक नहीं करनी है और ना ही आपको इसमें कोई भी गारंटी देनी है। साथ ही दोस्तों इसमें आपको कोई भी ब्याज नहीं पड़ने वाला है। तो दोस्तों अगर आप इस loan के लिए इंटरेस्टेड हैं तब दोस्तों आपको इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना चाहिए। साथ ही दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं आप लोगों के लिए इस तरह के वीडियो लाता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ग्रामीण क्षेत्र को विकसित करने व ग्रामीण लोगों के जीवन में खुशहाली लाने के उद्देश्य से सरकार के द्वारा कई योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसमें विशेष रूप से एस जी एस वाई यानी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, अंबेडकर विशेष रोजगार योजना, साथ ही दोस्तों अगर आप एस सी या एस टी वर्ग से हैं तब आप लोगों के लिए स्पेशल कंपोनेंट स्कीम। दोस्तों इन स्कीम के माध्यम से आप बैंकों से loan बहुत ही कम ब्याज दर पर प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों इनमें आपको इतनी सब्सिडी मिल जाती है कि आपका जो loan होता है वो इंटरेस्ट फ्री यानी ब्याज मुक्त हो जाता है। दोस्तों इन स्कीम के माध्यम से आप किसी भी व्यवसाय को बढ़ाने के लिए या फिर कोई भी नया व्यवसाय स्टार्ट करने के लिए loan प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप लोग पशुपालन के लिए भी इस स्कीम से loan प्राप्त कर सकते हैं। अब चाहे आप किराना का काम करना चाहते हो या फिर जनरल स्टोर खोलना चाहते हो या फिर साइकिल का काम करना चाहते हो, कुल मिलाकर के आप कोई भी अगर अपना व्यवसाय करना चाहते हैं या फिर आप भैंस पालन, गाय पालन, बकरी पालन इस तरह का व्यवसाय करना चाहते हैं, पशुपालन करना चाहते हैं, तब भी दोस्तों आप इस स्कीम के माध्यम से loan प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों मान लीजिए आप अपने घर पर किराना का व्यवसाय प्रारंभ करना चाहते हैं, तब आपको बिजनेस स्टार्ट करने के लिए पचास हजार रुपए की आवश्यकता है। तब दोस्तों अगर आप इन स्कीम के माध्यम से पचास हजार रुपए का बैंक से loan प्राप्त करते हैं, तब दोस्तों उसमें अगर आप एस सी एस टी वर्ग से हैं तब आपको चालीस हजार रुपए loan के रूप में, वहीं दस हजार रुपए सब्सिडी के रूप में मिला करके आपको पचास हजार रुपए बैंक के द्वारा दे दिए जाएंगे। वहीं दोस्तों अगर आप जनरल या फिर ओबीसी वर्ग से हैं तब आपको बयालीस हजार पाँच सौ रुपए loan के रूप में, वहीं सात हजार पाँच सौ रुपए सब्सिडी के रूप में आपको दे दिए जाएंगे। कुल मिलाकर के आपको इस loan को तीन से पाँच वर्ष में वापस करना होगा बैंक को।
आपने जो भी loan बैंक से लिया है, अगर आप एस सी वर्ग से हैं तब आपके ऊपर जो बकाया loan होगा वो चालीस हजार रुपये होगा। वहीं अगर आप जनरल या ओबीसी वर्ग से हैं तब आपके ऊपर जो loan होगा वो बयालीस हजार पाँच सौ रुपये का होगा। तो दोस्तों अगर आप इस चालीस हजार रुपये को तीन वर्ष में बैंक को किस्तों में वापस करते हैं, अब इसमें आपको दोस्तों मंथली इंस्टॉलमेंट देनी होती है। अगर आप किराना के व्यवसाय करते हैं तब आपको मंथली इंस्टॉलमेंट देनी होगी। वहीं दोस्तों अगर आप बैंक से बकरी पालन के लिए चालीस हजार रुपए का loan प्राप्त करते हैं तब दोस्तों आपको किस्तें हाफ ईयरली देनी होंगी, यानी साल में आपको दो किस्तें देनी होंगी। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप इस loan को तीन वर्ष में अदा करते हैं या फिर पांच वर्ष में अदा करते हैं तब दोस्तों उसका जो ब्याज होगा चालीस हजार रुपए का वो लगभग उतना ही होगा जितनी आपको सब्सिडी मिली है इस स्कीम के माध्यम से। तो दोस्तों हुआ ना इंटरेस्ट फ्री। अब मान लीजिए आपने बैंक से चालीस हजार रुपए लिए, साथ में आपको दस हजार सब्सिडी मिली, तो कुल मिलाकर आपको बैंक से पचास हजार रुपए मिले। और आप जब इसे तीन वर्ष में पूरा पे करेंगे, अगर आप इसे पचास हजार या इक्यावन हजार रुपए टोटल अदा करते हैं तब दोस्तों हुआ ना इंटरेस्ट फ्री। आपको पचास हजार रुपए मिला था और आपको जो देना पड़ा वो भी पचास से बावन हजार रुपए ही होगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस loan को प्राप्त करने के लिए कहाँ और कैसे आवेदन करना होगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने ब्लॉक यानी विकासखंड जाना है। अगर आप S C S T category से हैं तब आपको स्पेशल कंपोनेंट स्कीम का फॉर्म प्राप्त कर लेना है। वहीं अगर आप जनरल या फिर बैकवर्ड कैटेगरी से हैं तब दोस्तों आपको एस जी एस वाई या फिर अंबेडकर विशेष योजना का फॉर्म प्राप्त कर लेना है। दोस्तों उस फॉर्म को ला करके उसके साथ में आपको आय, जाति और निवास प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी लगानी है, अपने आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगानी है, आपका जिस भी बैंक में सेविंग अकाउंट है उस सेविंग अकाउंट पासबुक की फोटोकॉपी लगानी है। साथ ही दोस्तों उसमें आपको अपना एक मोबाइल नंबर लिख देना है और अपना एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगा देना है। इसे लगा करके आपको अपने ग्राम प्रधान के पास जाना है, उनसे उस एप्लीकेशन को वेरीफाई करा लेना है, यानी प्रमाणित करवा लेना है कि आप इस गांव के निवासी हैं। उसके बाद उस फॉर्म को जहां से आपने लिया था वहीं पर ले जा करके जमा कर देना है। जैसे आप उस फॉर्म को जमा कर देंगे उसके बाद उस फॉर्म की जैसे ही स्वीकृति मिल जाएगी वो संबंधित बैंक को ब्लॉक के द्वारा भेज दिया जाएगा। जब आपका आवेदन बैंक को प्राप्त होगा, बैंक एक लेटर बना करके आपके लिए सब्सिडी की डिमांड करेगी। जैसे ही आपकी सब्सिडी ब्लॉक से बैंक को प्राप्त हो जाएगी, बैंक आपको बुला करके आपका loan स्वीकृत कर देगा। दोस्तों जैसे ही आपका loan स्वीकृत हो जाएगा, आपके loan खाते से पैसा आपके बचत खाते में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। दोस्तों जैसे ही आप बचत खाते से पैसा विड्रॉल करेंगे, अगर आपने अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए या फिर बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए loan लिया है तब दोस्तों उन पैसों से आप क्या सामान लाए, कितना सामान लाए, उनके बिल वाउचर आपको बैंक में देना होगा। वहीं दोस्तों अगर आपने loan पशुपालन के लिए लिया है तब दोस्तों उन पशुओं की खरीद का आपको कागज बैंक में देना होगा। उसके साथ में दोस्तों आपको अपने राजकीय पशु चिकित्सालय जाना है। अगर आपने पशु खरीदा है, अपने पशुओं का मेडिकल कराना है और मेडिकल करा करके बैंक में जमा कर देना है। उससे क्या होगा कि बैंक आपके पशुओं का बीमा करा देगी, इससे भविष्य में अगर किसी तरह के आपके पशुओं के साथ अनहोनी हो जाती है तो उसका क्लेम आपको मिल जाए और आपका नुकसान न हो, साथ ही बैंक का भी पैसा न डूबने पाए। वहीं अगर आपने बिजनेस के लिए loan लिया है तब दोस्तों बैंक पोस्ट इंस्पेक्शन करेगा कि आपने जो भी बिल वाउचर बैंक को दिए हैं वो सामान आपकी दुकान पर उपलब्ध है या फिर नहीं। दुकान पर सामान उपलब्ध होने की दशा में बैंक आपकी उस दुकान का आपकी सामान का बीमा करवा देगा, ताकि भविष्य में अगर कोई किसी प्रकार की अनहोनी जैसे चोरी हो गई या फिर आग हो गई, आग लग जाती है, इस तरह की अगर घटनाएं हो जाती हैं तब भी बैंक का भी पैसा सुरक्षित रहे और आपका भी कोई नुकसान न हो, क्योंकि आपने loan लेकर के सामान लाए हैं तो बीमा कंपनी क्लेम दे देगी, जिससे आपका भी कोई नुकसान नहीं होगा और बैंक का भी कोई नुकसान नहीं होगा। दोस्तों अगर ब्याज दर की बात करें तो इसमें आपको नौ प्रतिशत ब्याज वार्षिक देना होता है। तो दोस्तों अगर आप भी गांव में रहते हैं तो दोस्तों इन स्कीम के माध्यम से बैंक से loan प्राप्त करके आप अपने जीवन में खुशहाली ला सकते हैं, आप अपना कोई भी व्यवसाय स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।